हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप BREAKOUT से पहले मार्केट में ENTRY कर सकते हैं। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आपका रियल BREAKOUT और फेक BREAKOUT होता उसको भी हम डिस्टिंग्विश करते हुए हम रियल BREAKOUT में सही टाइम पे ENTRY करते हुए मैक्सिमम प्रॉफिट वहाँ पे डिराइव करेंगे। बहुत बार क्या होता है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रियल BREAKOUT और फेक BREAKOUT के डिफरेंस को आइडेंटिफाई करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं। उसके कारण से हमारा जो BREAKOUT का अपॉर्चुनिटी होता है वो मिस कर देते हैं, यानी हम बहुत ज़्यादा लेट ENTRY करते हैं, वहाँ पे हमारा रिस्क इंक्रीज हो जाता है और रिवॉर्ड काफ़ी कम मिलता है। तो यहाँ पे हम रियल BREAKOUT को सही टाइम पे आइडेंटिफाई करेंगे और थोड़ा सा अर्ली मार्केट में ENTRY करने की कोशिश करेंगे, और वो सब हम कैसे कर सकते हैं चलिए इस वीडियो में सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका टाटा मोटर्स लिमिटेड का चार्ट है, डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो इसका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। आप वन डे में कर सकते हैं, फोर आवर में कर सकते हैं, वन आवर में कर सकते हैं, इवन आप फिफ्टीन मिनट में कर सकते हैं, फाइव मिनट कर सकते हैं, किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। लेकिन जो मैं आपको कंडीशंस बताने जा रहा हूं उन सारे कंडीशंस को फुलफिल करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। ये सारा कंडीशंस अगर किसी भी टाइम फ्रेम में सेटिस्फाई करता है तो वहाँ पे हम अर्ली मार्केट में ENTRY कर सकते हैं, BREAKOUT से पहले मार्केट में ENTRY करते हुए BREAKOUT का मैक्सिमम प्रॉफिट बना सकते हैं। तो कंडीशंस क्या क्या, सबसे पहले यहाँ पे हमें एक इंडिकेटर का इस्तेमाल करना है, वह है आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। और यहाँ पे जो हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यूज कर रहे हैं वह आपका 20 डेज, यानी यहाँ पे हम 20 EMA का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि आपको व्हाइट लाइन दिख रहा होगा, यही आपका 20 EMA। अब सबसे पहले हमें इसका इस्तेमाल करना, उसके बाद हमें अब इसके बेसिस पे BREAKOUT कैसे आइडेंटिफाई करना, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले हमें क्या करना है कि प्राइस आपका इसको ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए और एट द सेम टाइम हमें यहाँ पे वॉल्यूम भी दिखना चाहिए। वॉल्यूम को भी आप एक इंडिकेटर के रूप में ले सकते हैं, तो यहाँ पे हम वॉल्यूम को भी यूज कर रहे हैं। तो ये इंडिकेटर सारे जगह आसानी से अवेलेबल रहता है, कोई भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हैं इसका आप इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। तो वॉल्यूम के साथ, पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए, यानी 20 EMA को ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर जा रहा है, लेकिन यहाँ पे निगेटिव वॉल्यूम है, मतलब इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। और जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर जा रहा, लेकिन पॉजिटिव वॉल्यूम उस रेशियो में नहीं दिख रहा, तो ये भी कंसीडर नहीं होगा। कंसीडर होगा कौन सा, जैसे यहाँ पे प्राइस देखिए 20 ईएमए को ब्रेक करके ऊपर निकल रहा, लेकिन यहाँ पे हमें पॉजिटिव वॉल्यूम दिख रहा है, तो ये हमारा सही मायने में breakout होगा। लेकिन हम यहीं पे डायरेक्ट ENTRY नहीं लेंगे। हम क्या करेंगे, हम रिटेस्ट होने का वेट करेंगे, यानी वापस से क्या होना चाहिए, प्राइस आपका 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को रिटेस्ट करना चाहिए। और जैसे इसके ऊपर निकला है हमारा 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज क्या बन गया, सपोर्ट बन गया, यानी हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। और जब प्राइस आपका वापस से 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को टच करेगा तो इस सपोर्ट जो लेवल बना उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए, यानी प्राइस इससे नीचे नहीं आना चाहिए। अगर प्राइस इससे नीचे आया तो फिर यहाँ पे हम ENTRY नहीं लेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पे प्राइस आपका इसको टच किया लेकिन इसको ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग नहीं दिया है, और उसके बाद यहाँ से वापस से प्राइस ऊपर जाने लग गया। और जब यहाँ पे भी प्राइस आपका ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे भी हमें पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए, यानी दो जगह हम वॉल्यूम की मदद लेंगे। सबसे पहले breakout के टाइम पे पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए और दोबारा जब इसको रिटेस्ट करेगा तब भी हमें पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए। और अगर ये दोबारा रिटेस्ट नहीं करता, यहीं से ऊपर चला जाता है, तो यहाँ पे हम ENTRY नहीं लेंगे, यहाँ पे हमारे लिए नो ENTRY बन जाएगा। तो हमें ENTRY कब लेना है, सबसे पहले breakout को आइडेंटिफाई करना है, उसके बाद वापस से प्राइस आपका 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को टच करना चाहिए और उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए, यानी ब्रेक नहीं करना चाहिए। और यहाँ से जब ऊपर निकलेगा तब हमें ENTRY लेना है। तो ये सारे कंडीशंस को आपको ध्यान में रखना, तीन चार कंडीशंस मैंने आपको बताया, वो सारा कंडीशंस आपको ध्यान रखना। उसके बाद हमें एग्जैक्ट ENTRY पॉइंट कैसे फाइंड करना जहां पे हम क्या बच सकते हैं, false breakout से बच सकते हैं। उसके लिए जो भी प्रीवियस आपका हाई बना, तो आपका ये एक हाई बना और इसी लेवल पे एक और हाई बना, यानी ये दोनों हाई का फॉर्मेशन किया। अब क्या होगा, अगर आपका सेलर्स में स्ट्रेंथ है तो प्राइस को इस हाई के ऊपर नहीं जाने देगा। अगर प्राइस इस हाई के ऊपर निकला, that means तो क्या होगा, यहाँ पे जो बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए, यानी बायर्स का यहाँ पे दबदबा है, तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। तो हमें इस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक होने का वेट करना पड़ेगा और यही हाईएस्ट पॉइंट हमें बताएगा कि आपका रियल breakout है या फिर फेक breakout है। और ये हम बहुत जल्दी आइडेंटिफाई कर रहे हैं, हम ज़्यादा लेट नहीं कर रहे हैं। तो वापस से जब रिटेस्ट करके प्राइस निकला, पॉजिटिव वॉल्यूम है, और देखिए ये क्या किया, इस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकला। जैसे क्लोजिंग दिया है, अगला कैंडल जहां भी ओपन होगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, ENTRY लेंगे। यानी तो जैसे इसको ब्रेक किया यहाँ पे भी आप ENTRY ले सकते हैं। तो दोनों में से जो भी आपको सही लगता है वो काम आप कर सकते हैं, हमारा ENTRY बन जाएगा। इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा और फिर जो भी प्रीवियस आपका स्विंग हाई है, फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये बन जाएगा। और इसके बाद हम चाहें तो ट्रेलिंग एसएल का भी इस्तेमाल करते हुए अपने टारगेट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम breakout को सही टाइम पे आइडेंटिफाई करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पे जो हमने ENTRY लिया वो ENTRY पॉइंट भी मैं आपको बता देता हूँ।
हमने जो ENTRY लिया उससे थोड़ा सा नीचे 318 के आसपास 320 राउंड फिगर में आप ले लीजिए। और इसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे कहाँ तक गया देख सकते हैं, आपका प्राइस आपका ऑल द वे 420 तक गया। 420 छोड़ दीजिए, आप 400 का लेवल भी ले सकते हैं, यानी 80 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। और 80 पॉइंट प्रॉफिट का मतलब है कि यहाँ पे हम आसानी से 20% से ज़्यादा का प्रॉफिट बना रहे हैं। 20% छोड़ दीजिए, 10% का प्रॉफिट तो आसानी से यहाँ पे आप डिराइव कर सकते हैं, और वो भी आपका कुछ दिनों में ही मिलता हुआ दिख रहा है। और इसके बेसिस पे आप चाहो तो कम टाइम फ्रेम में जाके इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो, डेली टाइम फ्रेम है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं और पोजिशनल ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो बस जो मैंने आपको कंडीशंस बताए वो कंडीशंस ध्यान रखना, फिर आप सही टाइम पे ENTRY कर सकते हो। और ENTRY करने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए उसी तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। और आप चाहो तो ये लोएस्ट पॉइंट है और ये लोएस्ट पॉइंट है, इन दोनों लो पॉइंट को भी ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो। या नहीं तो 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यानी 20 डे ईएमए को भी आप क्या कर सकते हो, ट्रेलिंग एसएल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। तो मल्टीपल ऑप्शंस है, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशंस आप खुद से भी कर सकते हैं, लेकिन जो कंडीशंस है उसमें कोई मॉडिफिकेशंस नहीं करना है। अब यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल पे आते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है तो उसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया है जहां पे आप टेक्निकल एनालिसिस सीख सकते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और वहां पे जाके आप कोर्स इनरोल कर सकते हैं। और कोर्स पूरा सीखने के बाद आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। और वहां पे आपको टेक्निकल एनालिसिस के अलावा फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी डिटेल से बताया गया, चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक सब कुछ के बारे में डिटेल से बताया गया। और एक कंप्लीट कोर्स भी है जहां पे आपको पूरा स्टॉक मार्केट के बारे में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बताया गया। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप स्टॉक मार्केट को एज अ कैरियर के रूप में ट्रीट कर सकते हैं, यहाँ से आप एक पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। कुछ भी डाउट होता है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, आपके सारे डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो यहाँ पे हम आ गए दूसरे एग्जाम्पल पे, अदानी पोर्ट्स 4 आवर के टाइम फ्रेम। तो यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम ले रहे हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको आसानी से समझ में आ जाए। अब यहाँ भी हमें क्या फाइंड करना है, यहाँ भी हमें फाइंड करना है कि प्राइस आपका 20 डे ईएमए को ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए, हमें पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए। उसके बाद प्राइस आपका रिटेस्ट करना चाहिए और रिटेस्ट के बाद जब प्राइस आपका ऊपर जाएगा उस टाइम भी क्या चाहिए, पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए। और उसके बाद हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके ENTRY करेंगे। बस यही सब कुछ चाहिए और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। अब देखिए प्राइस आपका क्या किया, यहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ भी प्राइस आपका इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, लेकिन वापस से जब इसको रिटेस्ट करना चाहिए था उस टाइम पे इसको ब्रेक करके नीचे आ गया, मतलब हमें ब्रेक नहीं करना चाहिए। यहाँ भी प्राइस आपका ऊपर निकला लेकिन जैसे नीचे आया इसको ब्रेक कर दे रहा है, मतलब इसको ब्रेक नहीं करना चाहिए और पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक करना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी क्या हो रहा है, पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक करके ऊपर निकल रहा है, यानी पहला पॉइंट मेरा सेटिस्फाई हो गया कि पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ हमें क्या चाहिए, Breakout चाहिए। दूसरा जो हमारा 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, ईएमए हो गया, वो आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा, मतलब इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट करना चाहिए। अब देखिए यहाँ भी आया, इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया है और यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो स्लाइटली निगेटिव वॉल्यूम है, थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पे पॉजिटिव वॉल्यूम आ गया है तो यहाँ पे हम ENTRY ले सकते हैं। लेकिन ENTRY कब लेंगे? ENTRY लेने के लिए हमें क्या करना होगा, तीसरा पॉइंट हम कर सकते हैं, ENTRY के लिए हमें चाहिए होगा ट्रेंड लाइन, जिसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ENTRY लेंगे। तो इन सारे पॉइंट को ध्यान देना होगा। ट्रेंड लाइन हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, अब देखिए यहाँ पे मल्टीपल तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। एक ट्रेंड लाइन आपका इस तरीके से ड्रॉ होगा और दूसरा ट्रेंड लाइन जो हम ड्रॉ करेंगे वो इस हाईएस्ट पॉइंट को स्ट्रेट लाइन लेते हुए। तो कोशिश कीजिए कि हाईएस्ट पॉइंट को आप एज अ स्ट्रेट लाइन ही ले लीजिए, क्योंकि अगर इस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करता है तो क्या होगा, बायर्स में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिलेगा और हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक नहीं होता, दैट मीन्स टू सेलर्स का अभी भी दबदबा बना हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम वेट करेंगे और इस हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर निकलते ही हम बाई करेंगे और यहाँ पे जब इस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करेगा तो हम देखेंगे पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए। तो जैसे ही इसको ब्रेक किया देख सकते हैं पॉजिटिव वॉल्यूम हमें दिख रहा है, तो हम इसी के आसपास क्या करेंगे, ENTRY लेंगे। इसका लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। एसएल भी काफ़ी छोटा सा, रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में, और यहाँ से प्राइस आपका ऊपर निकला है तो फर्स्ट टारगेट प्राइस हम यहाँ पे रख सकते हैं। फिर आप ट्रेलिंग एसएल के जरिए भी आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसको भी ट्रेलिंग एसएल रख सकते हैं। अल्टीमेटली हमें इस लेवल के आसपास निकलना पड़ेगा अगर हम 20 ईएमए को ट्रेलिंग एसएल रखते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शन है टारगेट बुक करने का, और प्राइस आपका ऑल द वे अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखा है। यानी इस स्ट्रेटजी से अगर आप आवरली टाइम फ्रेम में ENTRY लेते हैं तो देखिए यहाँ पे हमें कितना प्रॉफिट मिला। इस लेवल के आसपास हमने ENTRY किया फोर सेवन फोर्टी सिक्स के आसपास, और अगर हम प्रॉफिट भी बुक करते हैं तो यहाँ पे आपका 830 के आसपास, यानी 50 और 20 70 पॉइंट के करीब यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। 70 पॉइंट that means to 10% का प्रॉफिट हम आसानी से डिराइव कर रहे हैं आवरली चार्ट में भी, और हम डेली चार्ट में भी इसी अमाउंट का प्रॉफिट हम निकाल रहे हैं। मतलब यहाँ पे हमें इतना प्रॉफिट क्यों मिल रहा है, क्योंकि हम BREAKOUT को अर्ली आइडेंटिफाई कर रहे हैं, यानी BREAKOUT देने से पहले हम मार्केट में ENTRY कर रहे हैं। और यहाँ पे सिर्फ हम ENTRY नहीं कर रहे, बल्कि यहाँ पे जो आपका फेक BREAKOUT होता है उसको भी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, उसको भी यहाँ पे हम काफ़ी हद तक फिल्टर करके बाहर कर रहे हैं। और वो किस बेसिस पे बाई कर रहे हैं, प्रीवियस हाई जो बना उसके बेसिस पे बाहर कर रहे हैं। और जब भी आपका कोई BREAKOUT देता है और प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करता है, दैट मीन्स तो यहाँ पे बायर्स तो ENTRY कर रहे हैं, लेकिन उन बायर्स में उतना स्ट्रेंथ नहीं है कि जो सेलर्स का लेवल बनाया गया या फिर जो प्रीवियस हाई बना उसको ब्रेक कर पाए। तो वैसे कंडीशंस में आपको BREAKOUT पे भरोसा नहीं करना, BREAKOUT पे ENTRY नहीं करना, ये भी पॉइंट आपको नोट करके रख लेना है। अब यहाँ पे हम आते हैं तीसरे एग्जाम्पल पे, जो कि आपका एशियन पेंट्स का आवरली टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे भी हमें क्या देखना है कि प्राइस आपका इसको ब्रेक करके ऊपर जाना चाहिए। यहाँ पे पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ देखिए ब्रेक किया है, लेकिन ऊपर गया है, लेकिन वापस से जब नीचे आया है तो इसको ब्रेक कर दिया। हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि इसको ब्रेक करे और इसको एज अ सपोर्ट के रूप में होल्ड करे।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये क्या किया, पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक किया और वापस से जब इसके करीब आया तो इसको सपोर्ट के रूप में ट्वीट किया, यानी 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हमारे लिए क्या काम करना चाहिए, सपोर्ट के रूप में काम करना चाहिए और प्राइस इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट करना चाहिए, जो कि यहाँ पे रिस्पेक्ट करता हुआ दिखा है। अब फिर जब BREAKOUT दे तो हमें क्या देना चाहिए, वहाँ पे पॉजिटिव वॉल्यूम दिखना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम ENTRY कहाँ पे लेंगे, हाई ब्रेक होने के बाद, और जो हाई जो बना है रिसेंट टाइम्स में हमारा ये हाई बना है, मतलब जब इस हाई को ब्रेक कर रहा है तो हमें क्या चाहिए, पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए, और उससे पहले प्राइस आपका इसके नीचे नहीं दिखना चाहिए कोई स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल। तो थोड़ा बहुत इसके नीचे आया, लेकिन रेड कैंडल में कोई स्ट्रेंथ नहीं है और उतना ज़्यादा कोई हमें सपोर्ट भी सेलर्स के द्वारा नहीं मिल रहा, तो इसलिए इस पॉइंट को हम थोड़ा सा इग्नोर करेंगे। और उसके बाद प्राइस ऊपर निकला और इसके आसपास देखेंगे तो हमें क्या दिखा, हमें पॉजिटिव वॉल्यूम दिखा, अच्छा खासा पॉजिटिव वॉल्यूम के साथ ये कैंडल आपका ऊपर साइड की तरफ क्लोजिंग किया। उसके बाद रेगुलर तो नहीं, थोड़ा बहुत रेड और ग्रीन वॉल्यूम दिख रहा है, लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो इस पॉइंट पे मैक्सिमम आपको ग्रीन वॉल्यूम दिखेगा और जो ग्रीन वॉल्यूम दिखेगा आपको हायर वॉल्यूम दिखेगा। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इस पॉइंट के आसपास हम यहाँ पे ENTRY ले सकते हैं और स्ट्रिक्ट एसएल हम यहाँ पे रखेंगे। एसएल हमारा छोटा है, यानी जो रिस्क है हमारा वो काफ़ी कम है और जो हमारा रिवॉर्ड यहाँ पे मिलता हुआ दिख रहा वो काफ़ी हद तक ज़्यादा रिवॉर्ड मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम ENTRY करेंगे, ऑल द वे प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया, हमारा एसएल हिट नहीं हुआ है और हम यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पे अगर हम ENTRY की बात करें तो ENTRY हम ले रहे हैं लगभग 2850 के आसपास और प्राइस यहाँ पे आपका ऑल द वे 3050 या फिर इससे भी काफ़ी ऊपर साइड की तरफ गया, यानी यहाँ पे भी अगर आप बने रहते हैं, ट्रेलिंग एसएल का इस्तेमाल करते हैं तो 10% का प्रॉफिट आप आसानी से निकाल सकते हैं। हम वन आवर के चार्ट वाले में भी बात कर रहे हैं तो, तो हर एक जगह आप यहाँ से मिनिमम 3% टू 10% के प्रॉफिट की उम्मीद कर सकते हैं। 3% का प्रॉफिट आपको मिलेगा जब आप लोअर टाइम फ्रेम में जाएंगे, यानी 15 मिनट 30 मिनट टाइम फ्रेम में जाएंगे तब आपको यहाँ पे 2 से 3% का प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन अगर आप आवरली टाइम फ्रेम 4 आवर या फिर डेली टाइम फ्रेम में जाते हैं तो मिनिमम यहाँ पे आपको 5 टू 10% का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अर्ली BREAKOUT को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो फेक BREAKOUT आता है, जो false breakout आता है, उसके बेसिस पे भी हम यहाँ पे काफ़ी हद तक फिल्टर कर पा रहे हैं। तो ये सारा कुछ आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया ये आपके लिए यूजफुल साबित होगा और आप सही मायने में BREAKOUT को आइडेंटिफाई करते हुए अगली बार से मार्केट में परफेक्ट टाइम पे ENTRY कर सकते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।